Hello friends, मैं हूँ रितु और आप सभी का स्वागत है my recipes की किचन में। आज मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टार्टर की रेसिपी। ये बहुत ही टेस्टी बनती हैं और वेजिटेबल से बनती हैं। तो ये है veg seekh kebab. ये बहुत ही सिंपल स्टेप्स में बनाया है और इसे बनाने के लिए हमें किसी भी ओटीजी की या अवन की ज़रूरत नहीं है। इसे हम डायरेक्टली गैस पर ही बना सकते हैं। बहुत ही अमेजिंग इसका टेस्ट आता है और इसे आपने गर्मा गर्म ही परसना है। बहुत ही अमेजिंग और बहुत ही टेस्टी स्टार्टर की रेसिपी है ये। तो ये veg seekh kebab की रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और पसंद आती है तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए बनाने के लिए शुरुआत करते हैं। तो इसे बनाने के लिए यहाँ मैंने लिया है गोभी, गाजर और बीन्स। तो मैंने इसे एक साथ ही बॉईल कर लिया है और इसे बॉईल अच्छे से कर लेना है और इसे उसके बाद में छन्नी में निकाल के रखना है ताकि इसका जितना भी एक्स्ट्रा पानी है वो पूरा निकल जाए और ये ड्राई हो जाए। इसके बाद में हमने यहाँ पे चॉपर लिया है और चॉपर में इसे डालकर हमें इसे अच्छे से चॉप कर लेना है। इसे चॉप करना बहुत ज़रूरी है और ये बॉईल तो अच्छे से हो गई होती हैं तो चॉपर में आसानी से जो है अच्छे से मैश हो जाती हैं। तो यहाँ पे हमने एक पतला सा कपड़ा लिया है। अब ये जितना भी हमने चॉपर में इसे चॉप किया था सारे वेजिटेबल्स कपड़े में डाल दिए और इसे हमने थोड़ा सा ऐसे प्रेस करके इसका जितना भी पानी होता है इसमें वो पूरा निकाल लेना है, क्योंकि जो veg seekh kebab होते हैं इसके लिए बिल्कुल हर एक मिश्रण ड्राई होना चाहिए। तो इसे बिल्कुल ड्राई बना देना है हमें। तो इसका जितना भी पानी है ऐसे प्रेस कर करके हमने निकाल लिया। तो यहाँ आप देख सकते हैं इसे हमने अच्छे से ड्राई कर लिया है, बट ये मॉइस्ट होता ही है। तो इसमें हम डाल देंगे अभी कुछ अलग इंग्रेडिएंट। तो हमने यहाँ पे जो पनीर होता है इसे हमने क्रम्बल करके डाल देना है। तो हाथ से इसे अच्छे से हमने क्रम्बल कर लिया। अब यहाँ पे हमने लिया है आलू। तो मैंने मीडियम साइज़ के दो आलू लिए हैं, उसे भी हमने ग्रेट करके डाला है, मैश करके नहीं डालना है, ग्रेट करके डालना है। अब इसमें डाल दिया है मैंने अमूल चीज़। तो यहाँ मैंने दो क्यूब लिए हैं और उसे ग्रेट करके डाल दे रहा है इसमें। और यहाँ कुछ मसाले लिए, ज़ीरा पाउडर लिया है, एक चौथाई चम्मच हमने हल्दी ली है, एक चम्मच हमने नमक लिया, एक चम्मच ज़ीरा पाउडर भी लिया था। और यहाँ हमने लिया है काला नमक। काला नमक बहुत ज़रूरी है, बहुत अच्छा टेस्ट देता है, तो आधा चम्मच लिया है। आधा चम्मच हमने गरम मसाला लिया है और यहाँ चाट मसाला लिया है। और आपने इसे में किचन किंग मसाला ज़रूर डालना है। थोड़ा सा धनिया और कटी हुई हरी मिर्च इसमें डाल दी है, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसमें। अब यहाँ हमने लिया है रोस्टेड चना दाल का आटा। तो ये रोस्टेड चना दाल जो होती है ये मार्केट में इजीली अवेलेबल होती है, तो बस वही हमने चना दाल जो है इसमें डाल देना है। तो चना दाल जब आप लेते हैं और उसे घर में ग्राइंड करते हैं तो ये इस तरीके की जो चना दाल मार्केट में मिल जाती है। तो उसे हमने ग्राइंड करने के बाद में छन्नी में छान लिया और वही आटा इसमें यूज़ किया है। ये जो आटा होता है ये अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग ही आपको इसमें ऐड करना होता है। कभी-कभी मिश्रण थोड़ा ज़्यादा गीला रह जाता है तो उसके अकॉर्डिंग ही हमें इसमें चना दाल का आटा जो है ये ऐड करना है। अगर आपके पास में ब्रेड क्रम्स है तो आप उसे भी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो चना दाल लेकिन ज़रूरी है इसमें ऐड करना। तो यहाँ हमारा थोड़ा सा इसमें चना दाल का आटे की ज़रूरत और पड़ेगी, तो मैंने थोड़ा सा आटा इसमें और डाल दिया है। इसलिए मैंने शुरू में ही कहा कि आप अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग ही इसमें चना दाल का आटा या ब्रेड क्रम्स ऐड कर लेना। तो यहाँ हमारा जो डो है ये बनकर रेडी हो गया है। अब इसे हमें रेस्ट बिल्कुल नहीं करने देना है, इसे हमें सीख बनाना शुरू करना है। तो seekh kebab बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए हमने यहाँ पे सीख जो मिलती है मार्केट में वो ली है। मेरे पास में थोड़ी पतली सी है, वही सीख मैं यूज़ कर रही हूँ, बट इसके लिए जो सीख होती हैं वो मोटी वाली सीख यूज़ की जाती हैं, क्योंकि उसके ऊपर इसकी पकड़ अच्छे से बनती है। जो पतली वाली होती हैं सीख, इस पे इसकी पकड़ अच्छे से नहीं बनती है। इसलिए मार्केट में जब भी आप सीख ले तो थोड़ी मोटी साइज़ की ही सीख ज़रूर लेना है। तो इसके ऊपर मिश्रण हमने इस तरीके से फैलाना है कि जो शुरू का होता है इसका निचला वाला हिस्सा, उसे पहले ही हमें अच्छे से प्रेस कर लेना होता है। तो ये इस तरीके से हमने सीख तैयार की है। अब इसे गैस ऑन करके मीडियम फ्लेम करना है और उस पर इसे अच्छे से सेक लेना है। इस पे जब तक कि अच्छे से डार्क स्पॉट्स नहीं आते हैं। तो बस इसी तरीके से गैस पर हमें इसे भून लेना है। तो हमें इसे लगातार गोल गोल घुमाते हुए ही भून लेना है। अगर आपको लगता है कि आपकी सीख जो है ये नीचे टूट रही है तो उसे आपने जाली के ऊपर रखना है। तो यहाँ हमने सेक लिया है तो उस पर हमने बटर लगा लिया है। आप चाहे तो बटर डायरेक्टली ऐसे लगा सकते हैं या तो मेल्ट करके किसी ब्रश की हेल्प से आप इस पे बटर अप्लाई कर लेना है। तो यहाँ आप देख सकते हैं मैंने बटर लगाने के बाद में भी इसे सेक लिया है। बट इसे सेकने का एक तरीका और भी है, जैसे आप इसे सेक लेते हैं और आपको लगता है कि आपका जो सीख है वो नीचे गिर रहा है, तो एक जाली रख लेना है गैस पे। उसके बाद में ये जो सीख है उसके ऊपर रखकर आपने गोल गोल इसे घुमाते हुए ही सेक लेना है, जिससे जो सीख है ये पतली होने की वजह से कभी-कभी कट जाती है कबाब, इसलिए आपने उसे जाली के ऊपर रखना है और फिर उसे मीडियम फ्लेम पर करके आपने इस तरीके से सेक लेना है। बहुत ईजीएस्ट वे है ये कबाब को सेकने का। तो सारे कबाब हमने सेक लिए हैं। अब इसे थोड़ा ठंडा होने देना है। जब गर्मा गर्म होता है तब इसे सीख से नहीं निकालना है, हल्का ठंडा होने के बाद में ही हम सीख से निकाल लेंगे। और जब इसे कटिंग करते हैं तब जो कबाब होते हैं ये बिल्कुल थोड़े से ठंडे होना चाहिए, तभी इसकी आपने कटिंग करना है। गर्मा गर्म में आप इसकी कटिंग करेंगे तो ये टूट जाते हैं। तो बस इसी तरीके से हमारे कबाब बनकर रेडी हो गए हैं। बहुत ही ईजीएस्ट वे में हमने इसे तैयार किया है। यहाँ आप देख सकते हैं अंदर से भी अच्छे से सिक गए हैं, ऊपर से भी बहुत अच्छा टेक्सचर आया है इसका।
और यहाँ हमने इसे सर्विंग प्लेट में निकाल लिया है। इसे आप ग्रीन चटनी के साथ में, टोमेटो सॉस के साथ में, शेजवान सॉस के साथ में, आप अपनी मनचाही चटनी के साथ में इसे सर्व कर सकते हैं। बहुत ही अमेजिंग स्टार्टर रेसिपी है ये veg seekh kebab की, बहुत ही ईजीएस्ट वे में बनाया है। तो आपको ये रेसिपी कैसे लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye and thank you for watching.